लास्ट वाले वीडियो में डेटा को लोड करके हमने प्री प्रोसेसिंग करके उसको मॉडल ट्रेनिंग के लिए प्रिपेयर किया। इस वीडियो में हम convolutional neural network का यूज़ करके अपना मॉडल बनाएंगे, उसको ट्रेन करेंगे और ट्रेन करने के बाद जो टेस्ट डेटा सेट जो अपना है उस पर उसकी एक्यूरेसी मेजर करेंगे। एक्यूरेसी अच्छी लगती है तो मॉडल को एक्सपोर्ट कर देंगे किसी फाइल में, ताकि वो फाइल सेव हो और बाद में जो हम अपना फास्ट एपीआई का जो सर्वर लिखने वाले हैं वो सेव फाइल उसमें वो यूज़ होगी। तो शुरू करते हैं। अब यहाँ पे हम मॉडल Build करना चालू करें उसके पहले आपको convolutional neural network का आइडिया होना चाहिए। CNN उसको बोलते हैं और CNN का यूज़ मोस्टली इमेज क्लासिफिकेशन में ज़्यादा होता है। तो आप यूट्यूब में जाके लिखो what is convolutional neural network, उसमें मेरा एक वीडियो आ जाएगा जिसमें मैंने बहुत सिंपल तरीके से समझाया है कि ये नेटवर्क होता क्या है। और यहाँ पे मैंने बहुत सारे सिंपल सिंपल एग्जाम्पल्स भी दिए हैं, तो आपको पहले वो वॉच करना पड़ेगा, उसके बाद में ही मेरा आप फर्दर ये वीडियो कंटिन्यू कीजिए। इसमें हम यूजुअली कन्वोल्यूशन जो फंक्शनलिटी है उसका यूज़ करते हैं और उसका यूज़ करके हम बहुत सारे लेयर बता बनाते हैं, जैसे और वो सारे लेयर है ना वो इंडिविजुअल फीचर को डिटेक्ट करते हैं। जैसे अभी ये कोआला है, आपको जानना है ये कोआला की इमेज है कि नहीं, तो आप एक आई का फिल्टर, नोज़ का फिल्टर, ईयर का फिल्टर, ऐसे उसके बॉडी के पार्ट के अलग अलग फिल्टर लगा के आप ये जान सकते हो कि यहाँ पे कोआला है कि नहीं, उसकी आईज़ है कि नहीं, उसका नोज़ है कि नहीं। अब कोई इमेज में कोआला का आई, नोज़, ईयर्स होगा तो मतलब कोआला का हेड तो होगा ही होगा, तो आप वो भी डिटेक्ट कर सकते हो। सिमिलरली कोआला का अगर हैंड और लेग किसी इमेज में है, उसका मतलब है कि उसकी बॉडी भी होगी। तो ये सारे convolutional न्यूरल जो लेयर है उसका यूज़ करके आप इंडिविजुअल फीचर्स डिटेक्ट कर सकते हो। उसके बाद में आपको एक डेंस नेट लेयर डालना पड़ता है और वो डेंस लेयर आपको आपका फाइनल आंसर देगा। तो हम पहली बात तो ये, आप ये वीडियो को ज़रूर देखिए क्योंकि इसके कॉन्सेप्ट क्लियर होना बहुत ज़रूरी है और ये थोड़ा लंबा टॉपिक है, इसीलिए ये सेपरेट वीडियो आपको देखना पड़ेगा। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे कि अपना मॉडल बनाना चालू करेंगे। तो मॉडल्स जो है, जो हमने पहले इंपोर्ट किया था, आपने देखा होगा यहाँ पे मॉडल्स इंपोर्ट किया है, हम उसका यूज़ कर रहे हैं और उसमें एक क्लास होता है सीक्वेंशियल। सीक्वेंशियल मतलब step by step sequential layers है हमारे पास, ठीक है। और उस लेयर में एक अरे होती है, यहाँ पे आपको लेयर डालने पड़ते हैं। अच्छा, ये लेयर कौन से है? पहले तो आपको रिसाइज और रीस्केल वाला लेयर डालना है, ठीक है। रिसाइज रीस्केल होने के बाद आपको डेटा ऑगमेंटेशन करना है तो उसका लेयर डाल दो, ठीक है। अब हम सारे कन्वोल्यूशनल लेयर डालेंगे, तो हम बोलेंगे layers dot conv two D, ठीक है। इसकी एपीआई है, देखो कॉन्व टू डी है यहाँ पर, आप ये देखोगे तो इसकी एपीआई में पहला आता है फ़िल्टर, दूसरा आता है कर्नल साइज़। कर्नल साइज़ मतलब आपके फ़िल्टर का डायमेंशन क्या है, जैसे हम थ्री बाई थ्री का यहाँ पे यूज़ करेंगे। फिल्टर्स मतलब आपको कितने फिल्टर्स क्रिएट करने हैं बेसिकली। तो ये वाले जो एक्सप्लेनेशन है उसमें आप आई नोज ईयर करते हो वो तो तीन फिल्टर, जैसे अपना ये फर्स्ट लेयर है राइट, इसमें हमारे ये पांच फिल्टर हो गए। एक्चुअल में हमें ज़्यादा फिल्टर सप्लाई करने पड़ते हैं क्योंकि हमें छोटे-छोटे उसके फीचर डिटेक्ट करने पड़ते हैं। तो यहाँ पे मैं फिल्टर में थर्टी टू सप्लाई करूँगा। अब ये ट्रायल और एरर का है, इसमें कोई फिक्स ऐसा नहीं है। मैंने ऑलरेडी ये कोड को पहले रन करके अपने ऑप्टिमल फिल्टर्स है वो डिसाइड कर दिए है, लेकिन आपको प्रीटी मच ट्रायल एरर करके ये फिगर आउट करना है। ओके, कर्नल साइज है थ्री बाई थ्री, ठीक है। एक्टिवेशन लेयर आजकल रेल्यू बहुत ही पॉपुलर है, वो थोड़ा फास्ट होता है और जनरल प्रैक्टिस होती है कि हिडन लेयर में आप रेल्यू का हो सके उतना यूज़ कीजिए। और इनपुट शेप जो है, आपकी इमेज का इनपुट शेप क्या है, आपकी इमेज का इनपुट शेप देखो मैं दिखाता हूँ, 256 बाई 256 है, तो वो 256 इमेज साइज में क्या स्टोर है, 256। ओके, तो 256 बाई 256 की इमेज है और तीन है उसमें एक चैनल्स, ठीक है, चैनल्स करके पता है वेरिएबल हमने क्रिएट किया था, चैनल्स, देखो चैनल्स आरजीबी, आरजीबी के लिए तीन चैनल और हर एक element TF data set का 32 की बैच, ठीक है। तो अपनी जो बैच साइज थी, बैच साइज मैं बार बार आपको बता चुका हूं फ्रेंड्स की बैच साइज है 32। इसको हम इनपुट शेप में स्टोर कर देते हैं और वो लगा देते हैं यहाँ पे। देखो हो गया ना सिंपल। और ये कन्वोल्यूशनल नेटवर्क करने के बाद आपने अगेन मैं वो अगर वीडियो दिखाऊंगा ना आपको तो पता चलेगा कि इसमें मल्टीपल कन्वोल्यूशनल नेटवर्क और मल्टीपल पुलिंग वगैरह लेयर, मैंने इस वाले वीडियो में पुलिंग, पुलिंग लेयर की भी बात की थी कि आपको मैक्स पुलिंग अगर लेयर है तो देखो आप चार पिक्सल का एक एरिया लेते हो, उसमें मैक्स नंबर कौन सा है एट, तो एट, इस चार में मैक्स नंबर है नाइन तो नाइन, इस चार में मैक्स है थ्री तो थ्री। तो ये एक मैक्स पुलिंग लेयर करने से क्या होता है, इमेज का साइज का रिडक्शन होता है। तो आपको ट्रेनिंग में और बेटर फीचर डिटेक्शन में हेल्प करता है। कैसे हेल्प करता है अगेन आप ये वीडियो देख लीजिए। लेकिन यहाँ पे मैं उस वाले लेयर को यहाँ पे इंट्रोड्यूस करूँगा और वो लेयर है ये ऐसा। हम्म, अब आप यहाँ पे स्टैक कर सकते हो convolutional layer followed by max pooling layer, convolutional layer followed by max pooling layer, बहुत सारे लेयर्स को आप स्टैक कर सकते हो। मैंने कुछ एक्सपेरिमेंट करके पाया कि मेरे को थोड़े बहुत ये लेयर डालने हैं, तो मैं यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ। लेकिन ये अगेन मैंने सेम जो ये दोनों सेम है ना, सेम लेयर को स्टैक कर दिया। दूसरे वाले में मैंने 64 फिल्टर डाले। ये ट्रायल एरर का विषय है, आप चाहिए तो कुछ घटा के बढ़ा के यू नो रिमूव करके बढ़ा के आप देख सकते हो कि कौन सा आपके लिए बेटर करता है। और कन्वोल्यूशनल लेयर्स आने के बाद इस वाले वीडियो में हमने बताया था कि इवेंचुअली आपको फ्लैटन करना पड़ता है। देखो मैंने convolutional ReLU pooling, convolutional ReLU pooling किया, उसके बाद में जितना भी आपके पास ये डेटा है उसको फ्लैटन, मतलब फ्लैटन का मतलब टू बाई टू की एरे है उसको आपने स्ट्रेट कर दिया। तो स्ट्रेट करने के बाद ये डेंस लेयर आपका आ जाता है। तो अब मैं बोलूँगा simple layers dot flatten, okay. और मैं 64 न्यूरॉन, यहाँ पे आप समझ लिए 64 टोटल न्यूरॉन है, तो ऐसे 64 न्यूरॉन का एक डेंस लेयर लगा दूंगा। अगेन 64 कैसे आया, थोड़ा ट्रायल एरर किया था मैंने, आप 32 पहले ट्राई कर दो, 64, कोई फिक्स रूल नहीं होता है। और एंड में यहाँ पे देखो मेरे को ये जानना है इज दिस कोआला और नॉट, तो उसके लिए सिर्फ एक न्यूरॉन आता है। लेकिन मेरे केस में तीन क्लास है, पता है ना, पोटैटो के healthy potato, late blight और लिप ब्लाइट, तीन क्लास में क्लासिफिकेशन करना है। तो मैं क्या करता हूँ, पहले तो मेरे क्लासेस बोल देता हूँ तीन, और तीन क्लासेस वाला एक सॉफ्टमैक्स लेयर वाला एक लास्ट लेयर डाल देता हूँ। सॉफ्टमैक्स जो होता है वो प्रोबेबिलिटीज को ज़ीरो टू वन, मतलब सॉफ्टमैक्स डालने से जो तीन प्रोबेबिलिटी आपकी आएगी क्लासेस की, वो उसका सम हो ज़ीरो टू, उसका सम जो है वो वन हो जाएगा, ठीक है। तो प्रोबेबिलिटी को नॉर्मलाइज किया है हमने। इसके भी कॉन्सेप्ट सॉफ्टमैक्स के आप पढ़ सकते हो। तो ये हमारा मॉडल आर्किटेक्चर हो गया। और अगर आपको क्विक समरी दे, अगर उसकी लेनी है तो आप ये करोगे तो मॉडल की समय, अच्छा मॉडल हमने डिफाइन तो किया ही नहीं, अच्छा मॉडल को the model has not build the model first by calling build uh, in the first layer. अच्छा हमें मॉडल डॉट Build करना पड़ेगा actually, model dot build input shape is ओके, तो ये समरी आ गई। देखो पहला लेयर है सीक्वेंशियल, ओके 32, ये आपकी 32 बैच है, 256 बाई 256 की इमेज, तीन आरजीबी चैनल्स, बाद में ये कन्वोल्यूशनल लेयर आपका हो गया, ठीक है। तो सारे ये मैक्स पुलिंग वगैरह लेयर है और लास्ट में ये सब टोटल आपके ये आ गए। अब टोटल टोटल पैरामीटर्स मतलब जो वेट्स होते हैं जो आप ट्रेन कर रहे हो, ये सब इसकी यहाँ पे समरी दे रहा है, ठीक है। अब हम मॉडल को कंपाइल करेंगे। हम देखो मॉडल ट्रेनिंग में तीन चीज़ें हैं। एक आपको मॉडल का आर्किटेक्चर डिफाइन करना है, ये आर्किटेक्चर हो गया। बाद में आप मॉडल को कंपाइल करते हो कि कौन सा ऑप्टिमाइजर लॉस, कौन से मैट्रिक यूज़ करने हैं during training. Usually popular metric होता है एक्यूरेसी। इससे क्या होता है, जब हर एक ईपॉक पे ट्रेनिंग होती है तो वो एक्यूरेसी मैट्रिक का यूज़ करके वो ट्रेनिंग को ड्राइव करता है। हमारा लॉस है वो sparse categorical cross entropy loss है। मैंने कुछ दूसरे वीडियो बनाए, आप देख लीजिए। ऑप्टिमाइज़र पे मेरे को वीडियो बनाना बाकी है, लेकिन एडम जो है वो एक पॉपुलर ऑप्टिमाइज़र है। ये रन के रन करने के बाद भैया अब मज़ा वाला टाइम आ रहा है, मॉडल डॉट फिट। तो फिट करने से आपको आपका जो ट्रेनिंग डेटा सेट है उसका यूज़ करके आपके मॉडल को ट्रेन करना है, ठीक है। अब उसमें बैच साइज़ भी होती है, तो बैच साइज़ कितनी बैच में, मतलब हर एक आइटरेशन की बैच क्या होती है, तो वो होती है थर्टी टू। और जो वैलिडेशन डेटा है आपका वो है वैलिडेशन वर्बोज हम वन रखेंगे ताकि वो आउटपुट में ज़्यादा इंफॉर्मेशन वो प्रिंट करे। और हमारे ईपॉक्स उसके लिए पता है ना एक वेरिएबल हमने आगे क्रिएट किया था, मतलब फिफ्टी ईपॉक्स है, ओके। अब मैं जो हर एक ईपॉक में वो ट्रेनिंग करके डेटा आता है ना कि हर एक ईपॉक के बाद एक्यूरेसी कितना है, लॉस कितना है, वो मैं एक हिस्ट्री करके वेरिएबल में स्टोर कर दूंगा ताकि हम लेटर ऑन इसको हम एक प्लॉट कर सके। तो अब मैं मॉडल की ट्रेनिंग रन कर रहा हूँ। अच्छा ई, तो ये इसको मॉडल को अभी ट्रेन करेगा। अब आपके पास कौन सा जीपीयू है, कैसा सीपीयू है, रैम है, बहुत सारे पैरामीटर्स है, उसके बेसिस पे आपका ट्रेनिंग टाइम वेरी कर सकता है। लेकिन मेरे पास जीपीयू है तो ये फास्ट कर रहा है। आप देख रहे हो कि पहले कुछ आइट्रेशन में एक्यूरेसी इतनी अच्छी नहीं है, देखो point four seven, point six three, लेकिन जैसे आइट्रेशन बढ़ते जाए, देखो अभी पांचवें इपोक में नाइन्टी परसेंट एक्यूरेसी आ गई। अब ये एक्यूरेसी इसने किस पे मेजर की, तो देखो एक्चुअली ये एक्यूरेसी उसने ट्रेनिंग डेटा सेट पे मेजर की, लेकिन वैलिडेशन लॉस और वैलिडेशन एक्यूरेसी भी है। तो वैलिडेशन एक्यूरेसी जो है ना वो वैलिडेशन डेटा सेट, तो आपको अभी वैलिडेशन डेटा सेट और टेस्ट डेटा सेट का आइडिया आया होगा कि validation data set every epoch में, हर इपोक में उस वाले मॉडल की एक्यूरेसी मेजर करने के लिए हम यूज़ करते हैं। और टेस्ट डेटा सेट का ये सब झमेला ख़त्म हो जाएगा ना, तो बाद में सिर्फ एंड में हम यूज़ करेंगे। 50 इपॉक के बाद वैलिडेशन एक्यूरेसी आ गई 98%, जो कि बहुत ही अच्छी होती है। यूजुअली मतलब मेरे कुछ you know 40 epoch में भी 98% थी, तो अगर आप 30 इपॉक के लिए भी ये चलाते हो ना तो भी चलेगा, कोई, कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं क्या करूँगा कि अपना जो टेस्ट डेटा सेट है उस पर ये मॉडल को मैं इवेल्युएट करूँगा। तो मैं बोलूँगा model dot evaluate test data set. तो टेस्ट डेटा सेट पे अभी और बाद में जो स्कोर्स आते हैं उसको मैं स्कोर्स में स्टोर कर देता हूँ। तो इसने जो टेस्ट डेटा सेट था, ठीक है, उसके ऊपर उसने ये रन किया और एक्यूरेसी उसने पाई 98.50 67। दोस्तों मेरे को एक, अभी एक बात पता चली, मैं ये देख रहा था ना तो मैंने पाया 54 टाइम क्यों रन किया, तो मैंने एक्चुअली अगले वाले वीडियो में एक टाइपो कर दिया था, और वो टाइपो ये था कि जस्ट अ सेकंड, हाँ यहाँ पे ये वैलिडेशन डीएस होना चाहिए और ये होना चाहिए टेस्ट डीएस, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम जाएंगे यहाँ पे और रन ऑल करेंगे। तो रन ऑल करने से ये पूरा पहले टॉप टू बॉटम इसको रन कर देगा, ठीक है। तो टॉप टू बॉटम देखो अभी फिर से वो ट्रेनिंग को रन कर रहा है, ठीक है। रीरन करने के बाद वैलिडेशन एक्यूरेसी आएगी 99.48%। आपने देखा होगा पहले उसने चालू किया था वैलिडेशन एक्यूरेसी थी 53%, 48%, तो ग्रेजुअली वो इम्प्रूव होती चली गई। अब मैं टेस्ट डीएस को देखता हूँ तो देखा 8, मतलब अब ये साइज बरोबर है, और जब मैं इवेल्युएट करता हूँ तो टेस्ट डेटा सेट पे मेरी एक्यूरेसी आती है 98.83। अगर आप स्कोर्स वेरिएबल को देखेंगे ना तो बहुत सिंपल है यार, जो भी मतलब पहला पैरामीटर है लॉस, ये वाला, दूसरा पैरामीटर है एक्यूरेसी, ये वाली, ठीक है। अब हमने जो हिस्ट्री ये जो क्रिएट किया ना हिस्ट्री ऑब्जेक्ट, इसका मैं आपको फ़ायदा बताता हूँ। उससे आपको वो प्लॉट करने में आपको हेल्प होती है कि जैसे मैं हिस्ट्री अगर करूँ ना तो ये tensorflow कॉल बैक्स हिस्ट्री होता है, ठीक है। अब मेरे को पता नहीं इसमें कौन कौन से मेथड है, तो मैं करूँगा tensorflow हिस्ट्री, ठीक है। तो कॉल बैक्स हिस्ट्री, तो इसमें उसके कुछ पैरामीटर आएंगे। एक तो होता है हिस्ट्री डॉट पैराम्स और history dot history dot keys. तो हम इन दोनों चीज़ों को प्रिंट करके एटलीस्ट चलो देखते हैं कि उसमें के अंदर है क्या। तो मैं हिस्ट्री डॉट पैराम्स करूँगा ना, तो ये बताएगा कि हमने मॉडल की ट्रेनिंग कौन से पैरामीटर के साथ की। हमने 50 ईपोक रखे थे, स्टेप्स थे 54। और अगर history dot history dot keys करोगे तो इसमें कुछ कुछ चीज़ें आती हैं कि एक्यूरेसी, वैलिडेशन लॉस और वैलिडेशन एक्यूरेसी, ठीक है। तो मैं ये करता हूँ, यहाँ पे मैं करता हूँ, चलो भैया लॉस क्या है, तो लॉस देखो ये एक Python का लिस्ट है, ninety three पर nine point ninety three point eighty six, तो ये था ये point ninety three point eighty six point, ये सारे नंबर को उसने एक Python के लिस्ट में स्टोर कर दिया। हमने 50 इपोक किए थे तो इसकी लेंथ ऑफ कोर्स 50 होनी चाहिए, तो लेंथ करके कंफर्म कर देते हैं, हो गया। ओके, देखो अब मैं एक्यूरेसी को प्रिंट करता हूँ, 50 हो गए। ओके, अब उस एक्यूरेसी को यहाँ पे लिख देते हैं, देखो forty point forty five point ninety four, forty nine point one eight ये एक्यूरेसी थी, तो यहाँ पे देख लो forty five ninety five, forty nine one nine, यही एक्यूरेसी है, right, forty nine one eight, you know ये थोड़ा राउंड कर दिया इसलिए forty nine one nine one eight same ही है। वैलिडेशन लॉस और वैलिडेशन एक्यूरेसी, तो ये जो चार पैरामीटर है ना, loss, accuracy, val loss, val accuracy, और ये चार पैरामीटर हमारे पास कितनी वैल्यू है, 50 इपॉक की 50 वैल्यू, बस वही है यहाँ पे देखा। अब इसको हम, अ, प्लॉट करते हैं मैटप्लॉटलिब का यूज़ करके, ताकि हमें you know पता चले कि यार ये प्लॉटिंग हमारी एक्यूरेसी वगैरह कैसे इंक्रीज हुई। मैं इसको है ना अभी कॉपी पेस्ट करके आपको सीधा दिखा देता हूँ, आप कोड को ये बाद में देख लीजिएगा, अपना वीडियो थोड़ा शॉर्ट बने इसलिए मैं ये चीज़ कर रहा हूँ। अच्छा, यहाँ पे कुछ एरर आ गई। अच्छा, मेरे को एक्चुअली, अ, एक्यूरेसी, वेल लॉस ये सबको मैंने, अ, अरे में स्टोर कर दिया, और अरे में स्टोर करने के बाद ये मैटप्लॉटलिब का यूज़ करके मैंने जब प्लॉट करवाया तो देखो मेरी ट्रेनिंग और वैलिडेशन एक्यूरेसी जो है वो पहले कम थी। एक्यूरेसी 1 मतलब अपना मॉडल एकदम सही प्रेडिक्ट कर रहा है, तो पहले 0.5 थी, 0.6, 0.7, जैसे इपॉक्स बढ़ते गए। जैसे देखो इस ग्राफ से मेरे को पता क्या, क्या चलता है कि अगर मैं 20 या 30 इपॉक्स के लिए चलाता हूँ ना तो भी ठीक है, क्योंकि वहाँ तक एक्यूरेसी ऑलमोस्ट 1 से थोड़ी मतलब 90% से ज़्यादा तो हो ही जाती है।
उसी तरीके से लॉस जो है, ट्रेनिंग और वैलिडेशन लॉस, वो जैसे आप मॉडल को चलाते हो वो आपका लॉस कम करता जाता है। अब हम थोड़ी बहुत इमेजेस के लिए इसको प्रेडिक्शन जो फंक्शन है ना वो यूज़ करके हम देख लेते हैं कि अपना मॉडल भैया ठीक प्रेडिक्ट कर रहा है कि नहीं। तो उसके लिए हमारी जो फॉर लूप है यूजुअल वो मैं घुमाऊंगा फिर से, ओके, टेस्ट डेटा सेट में। और अगेन आपको पता है कि हर एक बैच वो 32 इमेज की बैच होती है, तो आपको पहली वाली इमेज अगर डालनी है ना तो ये होगी ये, ठीक है, ये आपकी सबसे पहली इमेज है और वो इमेज टेंसर होती है। तो टेंसर को हम नमपाई करेंगे तो वो नमपाई की एरे आ जाएगी और उसको S type U I N T eight करना पड़ेगा। और उसके बाद में मैं आपको सिर्फ दिखा देता हूँ पहली इमेज तो आपको पता चले। इसको है ना फर्स्ट इमेज को ये वेरिएबल में क्रिएट कर, देखो ये इमेज है। अब उसका हमें प्रेडिक्शन करना है कि भैया ये इमेज जो है वो कौन सी है। ओके, हम क्या करते हैं, लेबल्स बैच है, लेबल्स बैच मतलब ट्रुथ क्या है, तो ट्रुथ ये, ये जो लेबल है, तो हम क्या करेंगे कि भैया लेबल इज दिस, ठीक है, कि ये वाला उसका लेबल है। ओके, 0 1 2 के बीच में आएगा। और जो पहली इमेज है, मैं इसको ऐसे थोड़ा प्रिंट स्टेटमेंट डालता हूँ, first image to predict, okay, और लेबल आ गया हमारा। तो लेबल्स इसको नमपाई में कन्वर्ट कर देते हैं। ओके, अब हम प्रेडिक्ट करते हैं, तो model dot predict, model dot predict में जो हमारी बैच है उसको हम इनपुट कर सकते हैं, वो बैच को इनपुट लेगा, तो हमारा यहाँ पे आ जाएगा बैच प्रेडिक्शन। और हम वो बैच प्रेडिक्शन, मैं आपको ठीक है बैच प्रेडिक्शन वो 32 इमेजेस का वो टोटल होगा प्रेडिक्शन, उसमें से हमें ज़ीरोथ फाइंड करना है। तो ज़ीरोथ क्या है चलो देखते हैं। देखो ये इमेज चेंज हो गई क्योंकि ये शफल कर रहा है इसलिए थोड़ा हर बार चेंज होता है, बट दैट्स ओके। Um, यहाँ पे इमेज टू प्रेडिक्ट है, उसका लेबल है 1। ओके, इमेज टू प्रेडिक्ट ये है, उसका ट्रुथ लेबल है 1, लेकिन प्रेडिक्ट क्या किया, तो प्रेडिक्ट इसने 3 प्रोबेबिलिटी को प्रिंट किया। ओके, अब ये प्रोबेबिलिटी, ये नंबर सारे थोड़े एप्सिलॉन में है, लेकिन इसमें से मैक्सिमम नंबर कौन सा है, देखो मैक्सिमम नंबर ये है, क्योंकि e raise to minus zero one, इसमें e raise to minus zero three, e raise to minus zero seven है। अगर आपको ये मैन्युअली नहीं फाइंड करना है ना, तो आपको एक फंक्शन पता होगा N P dot arg max. तो हम क्या करेंगे, N P dot arg max, ये फंक्शन जो अरे है उसमें से सबसे बड़ा जो नंबर है उसका इंडेक्स, इसका इंडेक्स क्या है वन, जीरो वन टू, उसका इंडेक्स यहाँ पे प्रिंट करेगा। N P dot arg max, हमने कुछ तो गलती कर दी, अच्छा एन पी तो डिफाइन ही नहीं है, import numpy as N P. देखा इमेज टू प्रेडिक्ट ट्रुथ जो है, you know like actual label, ये है एक्चुअल लेबल और ये है प्रेडिक्टेड लेबल। देखा एक्चुअल लेबल प्रेडिक्टेड लेबल दोनों सेम, तो हम हर बार रन करेंगे वो हर बार अलग अलग इमेज को ट्राई करेगा। देखा ये जीरो है तो जीरो, तो ऐसे हर बार हमारी एक्यूरेसी काफ़ी सही आ रही थी। देखो एक्चुअल लेबल वन है तो ये भी वन है। अगर आपको मतलब वो नाम जानना है ना तो एक्चुअली क्या कर सकते हैं, क्लास नेम्स जो है ना उस, आ, उस वेरिएबल में इसको सप्लाई कर दो। देखा इसको late blight डिसीज है तो हमारा प्रेडिक्शन भी late blight ही आया। इसको late blight है, late blight आया, late blight बहुत सारे late blight, अर्ली blight है तो प्रेडिक्शन भी अर्ली blight, मतलब हर बार ऑलमोस्ट ये सही वो कर रहा है, उसको प्रेडिक्ट कर रहा है, ठीक है। तो आप ऐसे रन कर करके अलग-अलग प्रेडिक्शन निकाल सकते हो। अब सिमिलर कोड का यूज़ करके मैं एक प्रेडिक्ट फंक्शन लिखूंगा जिसमें मॉडल जाएगा इनपुट और जो मेरी इनपुट इमेज है वो जाएगी, ओके। और उसके बेसिस पे मेरा प्रेडिक्टेड क्लास क्या है, कॉन्फिडेंस वो आएगा। अब मैं थोड़ा कॉपी पेस्ट यहाँ पे कर रहा हूँ, वीडियो लंबा ना हो जाए इसलिए मैंने कुछ चीज़ें स्किप की है, लेकिन मैं इमेज को बेसिकली कन्वर्ट कर रहा हूँ अरे में, उसको बाद में बैच क्रिएट कर रहा हूँ, you know ये फंक्शन का यूज़ करके मॉडल डॉट प्रेडिक्ट कर रहा हूँ। उसके बाद में मेरा प्रेडिक्टेड क्लास ये आ गया। देखो ये तो हमने ये करके दिखाया यहाँ पे, तो सेम ही किया है यहाँ पे। और जो प्रेडिक्शन है उसके मैक्सिमम है उसके बेसिस पे मैंने कॉन्फिडेंस जो है वो भी फाइंड किया है। तो ये फंक्शन एक को इमेज को प्रेडिक्ट करने में आपको हेल्प करेगा। और मैं क्या करूँगा अभी, अपनी वो सेम जो फॉर लूप है ना उसको मैं घुमाऊंगा और बहुत सारी इमेजेस के लिए मैं प्रेडिक्टेड और एक्चुअल लेबल क्या है और वो सब मैं प्रिंट करूँगा। तो आपको पता है कि ये जो इमेजेस है वो एक्चुअली इमेजेस बैच है, तो उस इमेजेस बैच में मैं नौ इमेजेस को प्रिंट अभी प्रेडिक्ट कर रहा हूँ और जो तीन बाय तीन का एक प्लॉट प्रिंट कर रहा हूँ, जिसमें मैं पहले तो क्या करूँगा, मैं, मैं अपनी इमेज को दिखाऊंगा, ठीक है, इससे इमेज मेरी दिखती है। बाद में प्रेडिक्ट फंक्शन जो मैंने ऊपर डिफाइन किया उसके बेसिस पे प्रेडिक्टेड क्लास और कॉन्फिडेंस क्या है वो प्रिंट करूँगा। उसके बाद में मेरा एक्चुअल क्लास क्या है, एक्चुअल क्लास मेरा ये है, आपको पता है राइट, लेबल्स ट्रुथ है, ये ये ट्रुथ है, वो प्रिंट करूँगा। और उसके बाद में मैं जो ओरिजिनल एक्सेस है उसको मैं ऑफ कर दूंगा और जो टाइटल है उस टाइटल में मैं एक्चुअल लेवल क्या है, कॉन्फिडेंस क्या है, ये सब प्रिंट करूँगा। तो ये तो पाइथन जो एफ स्ट्रिंग का यूज़ करके हम ये सारे एक्चुअल क्लास वगैरह को प्रिंट कर रहे हैं। और जब मैं प्रिंट करता हूँ तो अच्छा, तो मतलब प्रिंट किया लेकिन वो थोड़ा डायमेंशन का इश्यू है, तो उसको फिक्स करने के लिए मैं हर एक वो फिगर साइज को मैं 15 बाय 15 कर देता हूँ। तो देखा आ गया कि भैया मेरे अलग अलग लीव्स है और उसमें जो डिसीज़ वगैरह है उसके अर्ली blight, late blight, मेरा एक्चुअल लेबल क्या था, प्रेडिक्टेड लेबल ये आ गया। इस वीडियो का अभी लास्ट स्टेप है, हमें मॉडल को सेव करना है। तो मैं सी कोड पोटैटो प्रोजेक्ट में हूँ और यहाँ पे मैं एक मॉडल्स करके एक डायरेक्टरी मैं करता हूँ क्रिएट। इसके अंदर हम मॉडल को सेव करेंगे। अब मॉडल सेव करने का बहुत ही सिंपल तरीका है। आप जो मॉडल ऑब्जेक्ट है उस पर एक आप सेव फंक्शन यहाँ पे डाल सकते हो और आप बोल दो कि जो मॉडल का पाथ है कहाँ पे आपको स्टोर करना है। तो मैं बोलूँगा कि भैया dot dot slash models, you know dot dot slash model क्यों? क्योंकि हमारा जो मॉडल है एक्चुअली जुपिटर नोटबुक वो ये फाइल में है, राइट, हम यहाँ पे तो डॉट डॉट करेंगे तो एक डायरेक्टरी आ जाएगा और मॉडल डायरेक्टरी। अच्छा, अब मॉडल डायरेक्टरी में हमें करना ये है कि हमें जो वर्जन है वो वर्जन के हिसाब से हमें मॉडल सेव करना है, ठीक है। तो वर्जन के हिसाब से अब मॉडल सेव कैसे होगा, तो हम इधर ये बोल दें कि चलो वर्जन वन है, ओके, हम ये बोल दे कि मॉडल वर्जन, आप वर्जनिंग कैसे भी कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे बोलूँ क्या कि मॉडल वर्जन एक है यहाँ पे।
ठीक है, अगर हम ये रन करेंगे ना तो मैं दिखाता हूँ कि वो एग्जैक्टली कैसे सेव करता है। तो देखो ये मॉडल्स में ये वन डायरेक्टरी उसने क्रिएट कर दी और मॉडल्स को वो ऐसे सेव करता है कि एसेट्स होती है, एसेट अभी कुछ है नहीं, वेरिएबल्स है मतलब कुछ ये वेरिएबल्स है और ये पीबी फाइल्स है, राइट। तो ऐसे करके वो मॉडल को सेव करता है। मैं एडिट विद नोटपैड प्लस प्लस करूँगा तो देखो ये जिब्रिश मतलब बाइनरी टाइप जैसा कुछ डेटा है। आ, आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है कि एक्चुअल में डेटा क्या है, इसने मॉडल को सेव कर दिया। अब और हम जब tensorflow सर्विंग का यूज़ करके वो मॉडल को सेव लोड करेंगे बाद में तो वो प्रॉपरली अपना जो काम वो करना है वो कर वो करेगा। अब देखो रियल लाइफ सिनेरियो में क्या होगा कि आप डेटा साइंटिस्ट हो, आप मैंने तो थोड़ी प्रैक्टिस कर ली थी, आप पहले कोई एक मॉडल ऐसा ट्रायल एरर करके कोई एक मॉडल को सेव करोगे। आपका दूसरा मॉडल ऐसा हो सकता है कि जिसमें लेट्स से आपने डेटा ऑगमेंटेशन का यूज़ ना किया हो, मतलब आप अलग-अलग वर्जन मॉडल के ट्राई करना चाहते हो प्रोडक्शन में कि एक में डेटा ऑगमेंटेशन है एक में नहीं है। दूसरे मॉडल में लेट्स से आपको कोई दूसरे टाइप का कन्वोल्यूशनल आर्किटेक्चर आपको यूज़ करना है, तो आप ये सब ट्रायल एरर करके आप अलग-अलग वर्जन सेव कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा कि जब मैं दूसरी बार ये रन होता है ना तो उसको मेरे को क्या करना है कि मॉडल का वर्जन इंक्रीमेंट करना है। तो मॉडल का वर्जन इंक्रीमेंट करने के लिए मैं देखो एक आपको कोड सिंपल दिखा के देख, ये कोड है ना, देखो इंपोर्ट ओएस, ठीक है, ये कोड क्या करेगा मैं दिखाता हूँ आपको। सारी डायरेक्टरी है ना उसके नंबर दिखाएगा। ओके देखो मैं एक, हम स्टेप बाय स्टेप जाते हैं। ये जो लिस्ट है ना वो वन ज़ीरो मतलब सारे डायरेक्टरी के नंबर दिखाता है, और आप उस वाले में एक नंबर जब ऐड करते हो तो आपको मॉडल का नेक्स्ट वर्जन मिलता है बेसिकली, ठीक है। अम, आपको अगर थोड़ा और उसको डाइसेक्ट करना है ना तो ओएस में ये मैं करूँगा ना तो सारी लिस्ट ऑफ डायरेक्टरीज आ जाएंगी मेरी, ठीक है। और उस लिस्ट ऑफ डायरेक्टरी में से मैंने वो स्ट्रिंग होती है तो उस स्ट्रिंग को मैंने इंट का यूज़ करके इंटीजर में कन्वर्ट किया, ओके। और उसके बाद में वर्जन प्लस ज़ीरो वर्जन भी होता है, वैसे ज़ीरो वर्जन नहीं करोगे तो चलेगा आई थिंक।
ज़ीरो इसलिए किया कि पहली बार अगर आप रन कर रहे हो ना तो। तो बेसिकली ये कोड जो है आपको नेक्स्ट मॉडल का वर्जन क्या है वो देता है। तो मैं इस कोड की बात कर रहा हूँ, देखा नेक्स्ट वर्जन टू। अगर मेरे पास टू नाम की डायरेक्टरी है ना, देखो मैं मैन्युअली क्रिएट करके आपको दिखा देता, अगर टू है तो वो नेक्स्ट वर्जन कौन सा होगा, थ्री होगा, तो ये थ्री देगा। तो ये कोड बस उतना ही सिंपल कर रहा है। तो मैं ये डायरेक्टरी डिलीट कर रहा हूँ और मैं इसमें ऐसा कर देता हूँ कि ये हो गया मेरा मॉडल वर्जन, और उसके बाद मेरे को मेरा मॉडल यहाँ पे सेव करना है। तो मैं जब ये रन करता हूँ तो वो डिटेक्ट करता है कि भैया एक था तो मैं उसने दूसरी डायरेक्टरी क्रिएट कर दिया, दूसरी डायरेक्टरी में दूसरा वर्जन सेव कर दिया। ऑलराइट, तो एज ए डेटा साइंटिस्ट आप अलग-अलग वर्जन को सेव कर सकते हो। हमारे लिए तो एक्यूरेसी पहले मॉडल की बहुत सही है, तो मतलब पहला और दूसरा अभी तो हमने कॉपी ही की है, लेकिन ऐसा हो सकता है कि दूसरे में you know architecture अलग हो, डेटा ऑगमेंटेशन का यूज़ ना किया हो, वगैरह वगैरह वगैरह। तो आपको इसका मेटा डेटा कहीं पे रखना पड़ेगा कि वर्जन वन है उसका मतलब क्या है, वर्जन टू का मतलब क्या है, और आप अलग-अलग वर्जन को tensorflow सर्विंग का यूज़ करके आप डायनेमिकली लोड करोगे, वो हम अब फ्यूचर के वीडियो में देखेंगे। लेकिन इस वीडियो के लिए आई होप फ्रेंड्स आपको ये सारे वीडियो पसंद आ रहे हैं। अगर आपको पसंद आ रहे हैं तो आपके आप अपने फ्रेंड्स जो डेटा साइंटिस्ट या मशीन लर्निंग इंजीनियर बनना चाहते हैं उनके साथ शेयर कीजिए। हम नेक्स्ट वीडियो में इस प्रोजेक्ट सीरीज़ को और कंटिन्यू करेंगे। Thank you.